रेलवे रेलवे का टिकट बुक करने का आप जब किसी से हेल्प मांगते हो, जब कोई वेबसाइट पे जाते हो, सर्च करते हो या फिर यूट्यूब में ही आप आते हो, सर्च करते हो कि रेलवे का टिकट किस तरह से बुक करें, तो आपको वहाँ पे हजारों वीडियो इस तरह का मिल जाएंगे जो कि सीधे सीधे आपका सवाल का जवाब ना दे करके आप जो चाह रहे हो वो चीज़ ना हो, नहीं होगा उसके अंदर। आपको उसके अंदर मिलेगा बहुत सारे प्लगइन के बारे में, कैसे करने से आपको कंफर्म tatkal ticket मिल जाएगा, मतलब बहुत सारी ऐसी चीजें आपको मिलेगी। मतलब सीधे सीधे आपको ये नहीं कहा जाएगा कि कैसे एक वो आदमी जो कभी भी IRCTC का वेबसाइट ओपन नहीं किया है, जो कैसे एक नया आदमी indian railway का साइट में जाकर के अपना टिकट सही तरीके से बुक कर पाए। मैं सोचा क्यों ना इस बारे में, इस टॉपिक के बारे में एक वीडियो बनाया जाए। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक, ये वीडियो खास तौर से उन लोगों के लिए होगा जो लोग कभी भी IRCTC की वेबसाइट में टिकट अपना बुक नहीं किए हैं। मतलब अगर आपको IRCTC के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, आप सिर्फ जानते हो कि ऐसे होता है लेकिन आप कभी किए नहीं हो, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत फायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं वो सारी बातें जो कि एक नया IRCTC आईडी बनाने वाले बंदे को जरूरत पड़ता है। मतलब आपका सिर्फ आईडी है, आपको कुछ ज्यादा कुछ नहीं पता है। इस वीडियो में मैं आपको अपना स्क्रीन को रिकॉर्ड करके बताऊंगा कि कैसे सही तरीके से बिना कोई प्लगइन, बिना किसी का मतलब कोई third party application, third party website के मदद के बिना कैसे एक टिकट, टिकट किस तरह से बुक किया जाता है IRCTC की वेबसाइट पे। तो चलिए अभी मैं अपने कंप्यूटर का स्क्रीन को रिकॉर्ड करके आपको सब कुछ बारीकी से अच्छे से समझा देता हूं। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये मेरा लैपटॉप है, इसको मैंने रिकॉर्ड कर दिया है, इसका स्क्रीन रिकॉर्ड हो रहा है। अभी मैं ओपन करने वाला हूँ एक ब्राउजर, उसके अंदर मैं क्या क्या करने वाला हूँ सारी चीजें आपको अभी यहाँ पे दिखेगी। तो सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर में कोई भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है, चाहे वो कोई भी ब्राउजर हो। जैसा कि मैं हमेशा से यूज करता हूँ मोजिला फायरफॉक्स को, तो मैं उसको ही उसका ही इस्तेमाल आज करूंगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ओपन कर रखा है मोजिला फायरफॉक्स को। यहाँ पे जाने के बाद आप इसका जहाँ पे लिखा हुआ है सर्च और एंटर एड्रेस, यहाँ पे आपको IRCTC की वेबसाइट एंटर करनी है और वेबसाइट है irctc.co.in टाइप करना है आपको। इसके अंदर देने के बाद आपको एंटर करना है। जैसे आप एंटर करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का एक पेज आपको दिखेगा, जिसके अंदर आपको देना है यूजर आईडी, पासवर्ड और साथ में नीचे देना है एक कैप्चा, जो कि हर बार एक नया कैप्चा आएगा, हर बार एक अलग कैप्चा आएगा। तो आपको यूजर आईडी देना है, यूजर आपको आप जो अपना पासवर्ड है वो पासवर्ड आपको देना है। अगर आपके पास IRCTC का आईडी नहीं है तो यहाँ पे जो आई का बटन आपको दिख रहा है, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपको मेरे उस वीडियो में आप चले जाएंगे जिस वीडियो में मैंने बताया है कि IRCTC किस तरह से IRCTC का अकाउंट बनाया जाता है।
तो आपको आना है यहाँ पे, बनाने के बाद आपको मिल जाएगा अपना आईडी और पासवर्ड। तो उस आईडी और पासवर्ड को आपको इसके अंदर एंटर करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे अपना आईडी और पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। आईडी पासवर्ड सही तरीके से एंटर करने के बाद आपको देना है अपना कैप्चा। यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो आईडी है वो तो आपको दिख रहा है, बट आपका पासवर्ड आपको नहीं दिखेगा। नीचे में एक कैप्चा जो है ये हर बार एक अलग कैप्चा, एक नया कैप्चा आएगा। तो आपको यहाँ पे एक कैप्चा देना है। जैसे कि आप देख सकते हो अभी आया हुआ है मेरा यहाँ पे captcha E D five T K, सारे के सारे कैपिटल है। अगर कैपिटल है तो आपको कैपिटल देने होंगे, अगर स्मॉल होंगे तो स्मॉल लेटर्स आपको देने होंगे। लेकिन यहाँ पे मैंने कई बार मैं देखा हूँ कि हर बार लगभग ये कैपिटल ही आता है, यहाँ पे स्मॉल लेटर्स नहीं आते हैं। तो आपको अभी यहाँ पे दे देना है ये कैप्चा। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ ई डी फाइव टी के, आपका जो भी आएगा आपको वो दे देना है। देने के बाद इसको लॉगिन करना होगा। यहाँ पे लॉगिन का बटन है, लॉगिन आप कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे है रिक्वेस्ट ओटीपी। अगर आप रिक्वेस्ट ओटीपी करते हो तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एक ओटीपी जाएगा, वहां से आप उसको लॉगिन कर सकते हो। तो मैं यहाँ से इसको लॉगिन कर देता हूँ। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का एक विंडो आपको दिखेगा। हो सकता है ये जो यहाँ पे अभी आप देख रहे हो IRCTC rail कनेक्ट का एक एड यहाँ पे आ रहा है, जब आप लॉगिन करो यहाँ पे कुछ और भी आ सकता है। तो इन सब चीजों को इग्नोर कीजिए। आप यहाँ पे देखिए फ्रॉम स्टेशन है और टू स्टेशन है, साथ में एक डेट है। तो आपको यहाँ पे फ्रॉम स्टेशन में देना है वो स्टेशन जहां से आपको ट्रैवल करनी है, जहां से आपकी यात्रा शुरू होती है। तो फ्रॉम स्टेशन में मान लीजिए आपको कोई भी एक ट्रेन, सपोज that मैं यहाँ पे हावड़ा ही ले लेता हूँ। तो हावड़ा का कोड अगर आपको पता है, जैसे हावड़ा का कोड है एच डब्ल्यू एच, अगर आपको पता है तो आप इसको टाइप कर सकते हैं। अगर आपको कोड नहीं पता है तो आप एच ओ डब्ल्यू लिखते ही यहाँ पे बहुत सारी ट्रेनों की लिस्ट आपके सामने, स्टेशन की लिस्ट आपके सामने दिखने लगेगी। तो यहाँ से आपको चुनना पड़ेगा कि हावड़ा कहाँ पे, तो दूसरे नंबर पर आप देख सकते हो यहाँ पे हावड़ा है, इसको भी सिलेक्ट कर सकते हो। और आप एच डब्ल्यू एच अगर स्टेशन का जो कोड है वो टाइप करते ही आपके सामने स्टेशन दिखने लगेगा। तो मैं यहाँ पे एच डब्ल्यू एच पर क्लिक करके यानी कि हावड़ा जंक्शन को मैंने सिलेक्ट कर दिया। अब आपको यहाँ से जहां भी जाना है उस स्टेशन का नाम यहाँ पे देना है। देख, जैसे कि मैं दे देता हूँ दिल्ली, दिल्ली का कोड है डी एल I, आप डी एल I से भी कर सकते हो। तो दिल्ली दे दिया। उसके बाद आपको एक डेट यहाँ पे चूज करना है, वो डेट जब आपको जाना है। तो यहाँ पे कोई भी एक डेट को हम ले लेते हैं। मैं यहाँ पे 23 फरवरी को ले लेता हूँ। उसके बाद आपको ये सारी चीजें छोड़ के आपको यहाँ पे जाना है, सबमिट बटन पे क्लिक करना है। सबमिट बटन पे जैसे क्लिक करोगे 23 तारीख को जितनी सारी ट्रेन थी हावड़ा टू दिल्ली, तो सारे ट्रेन की लिस्ट यहाँ पे आपके सामने आ जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। पूर्वा एक्सप्रेस है, N D L S Duronto express है, बहुत सारी ट्रेन आपके सामने यहाँ पे आपको दिखेगी। तो अभी आपको यहाँ पे डिसाइड करना है आप ट्रेन की किस क्लास में ट्रैवल करना चाहते हो, स्लीपर, एसी, थर्ड एसी, किस में आपको जाना है। और यहाँ पे देखते हैं बहुत सारे ट्रेनों के जो है कि sleeper, three tier, two tier, first class सब कुछ है। कुछ ट्रेनों में स्लीपर और थ्री टीयर भी है। तो आपको जिस ट्रेन में जाना है उस ट्रेन की आपको जैसे ट्रैवल करनी है स्लीपर या एसी में, वो चुन लीजिए। जैसे कि अगर आपको स्लीपर में जाना है तो यहाँ पे एसएल लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आ, उस वो ट्रेन किस किस दिन अवेलेबल है, किस किस अगर वीकली ट्रेन है तो यहाँ पे सारा डेट, जैसे कि तेईस तारीख को ये है, चौबीस तारीख को भी है, छब्बीस तारीख को फिर है, फिर सत्ताईस को है, तो ये सारी डेट्स आपके सामने आ जाएगी। ट्रेन का अवेलेबिलिटी स्टेटस आपको यहाँ पे दिखने लगेगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो वेटिंग लिस्ट 64 है, तो यहाँ पे मैं अगर चाहूंगा बुक कर सकता हूँ। अगर मुझे कंफर्म ही चाहिए तो फिर मुझे दूसरा ट्रेन चुनना पड़ेगा या फिर दूसरा डेट सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो चलिए हम दूसरे ट्रेन का दूसरा कोई क्लास में देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे है तूफान एक्सप्रेस, यहाँ पे इसका स्लीपर है और थ्री टीयर है, तो यहाँ पे मैं थ्री टीयर को सिलेक्ट करता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने ट्रेन बदल दिया, बदलने के बाद क्लास बदल दी, तो यहाँ पे मुझे अवेलेबल मिल गए हैं सीट्स। तो यहाँ पे आपको सिंपल बुक नाउ पर क्लिक करना है। ध्यान रहे आप इधर उधर अगर टाइम वेस्ट करते हैं तो हो सकता है आपका टिकट खत्म हो जाए। जब भी आपको टिकट दिख जाए कि अवेलेबल है और आप श्योर हो कि आपको उसी ट्रेन में और उसी डेट में ट्रैवल करनी है, तो आप जितना जल्दी हो सके बुक कर लें। तो यहाँ पे मैं बुक नाउ पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे एक नोटिफिकेशन, जो छोटा सा पेज आ गया, ये कभी कभार ही आता है। क्यों आता है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ you have search train for Howrah to Delhi but you are booking in a train between Howrah and NDLS, मतलब नई दिल्ली, एनडीएलएस हो गया नई दिल्ली का स्टेशन कोड। तो मैंने दिल्ली तक का आ, सर्च किया था, ये ट्रेन जो है ये एनडीएलएस तक का मुझे मिलेगा, तो यहाँ पे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो मैं इसको ओके कर सकता हूँ। जब आप बुक नाउ पे क्लिक कर देंगे आपके सामने कुछ इस तरह का एक पेज आ जाएगा जहां पे आपसे पूछा जाएगा आपका नाम, आपकी उम्र, आपका जेंडर, उसके बाद आपको कौन सी सीट चाहिए। तो मैं यहाँ पे एक मतलब ऐसा भी मैं ट्रायल कर रहा हूँ, मुझे कोई टिकट बुक नहीं करनी है, मुझे सिर्फ आपको बताना है। तो यहाँ पे मैं कुछ भी टाइप करता हूँ, ए बी सी डी, ये हो गया नाम। उसके बाद यहाँ पे एज है, एज को आपको यहाँ पे कुछ भी आपका जो भी एज है आप अपना एज यहाँ पे दे दे। उसके बाद आपका जेंडर, अगर आप मेल है तो आप मेल दे सकते हैं, अगर आप फीमेल है तो आप फीमेल दे सकते हैं, ट्रांसजेंडर है तो वो भी आप दे सकते हो। तो यहाँ पे मैं मेल सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे बर्थ प्रेफरेंस में आता है lower, middle, upper, side lower, side upper. आपको कौन सी सीट चाहिए ये आपको सोचना है और आपको वो सिलेक्ट करना है। जरूरी नहीं कि आपने जो सिलेक्ट किया है वो आपको मिल जाएगा, अगर अवेलेबल रहा तो मिल सकता है, वरना नहीं मिलेगा, आपको कुछ कोई दूसरा भी सीट मिल सकता है। तो मैं यहाँ पे साइड लोअर को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे और कोई चीज आपको कुछ भी नहीं है। आपको यहाँ नीचे आने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर का आईएसडी मोबाइल नंबर का लिखा हुआ है, उसके साइड में एक बॉक्स है छोटा सा, आपको इसके अंदर आपको अपना phone number, mobile phone number देना है। वो नंबर आपको देना है जिस नंबर को लेकर के आप ट्रेन में ट्रैवल करोगे, क्योंकि उस नंबर नंबर में एक मैसेज आएगा जिस मैसेज को आपको टीटी को दिखानी है ताकि वो आपका टिकट को वैलिड करेगा।
क्योंकि अगर आप मैसेज नहीं लेके जाते हो तो आपको फिर प्रिंट आउट लेके जाना पड़ेगा। तो आप यहाँ से अपना मैसेज को अपने उस नंबर को ही दे जो नंबर आपके पास रहता है ट्रैवल के दौरान। उसके बाद आपको जाना है फिर से कैप्चा यहाँ पे आ गया है। सॉरी मैं एक चीज और भूल गया, यहाँ पे है कंसिडर फॉर ऑटो अपग्रेडेशन। इसको भी मैंने इसको लेकर के भी एक वीडियो बनाया है, इसका क्या मतलब इसको क्यों सिलेक्ट करना चाहिए क्यों नहीं करना चाहिए। तो अगर उसके बारे में आप ज़्यादा जानना चाहते हैं, ऐसे मैं अभी आपको थोड़ा बहुत बता देता हूँ। अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो यहाँ पे जो आई का बटन दिख रहा है आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप उस वीडियो में चले जाएंगे जहाँ से आपको बहुत ज़्यादा जानकारी उसके बारे में मिल जाएगी। ऐसे मैं अभी आपको बता देता हूँ। इसका मतलब है कि आपका ये जो ऑटो अपग्रेडेशन अगर आप सिलेक्ट करते हो तो आपका अगर टिकट वेटिंग लिस्ट है तो आपको हो सकता है एसी में आपका टिकट कन्वर्ट हो जाए, एसी बोगी में एसी कोच में आपको मिल सकता है। अगर आप अकेले हो तो ही इसको करना, अदरवाइज मत करना, क्योंकि हो सकता है आप फैमिली के साथ जा रहे हो तो आपको अलग सफर करना पड़ सकता है इसके वजह से। तो इसको अभी मैं ऐसे ही छोड़ देता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो book only if all berths are allotted in same coach, यानी कि अगर आप चार या पांच लोग ट्रैवल कर रहे हो तो आप अगर चाहते हो कि सबका सीट जो है सेम कोच में मिले तो आप इसको टिक कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है only if at least one lower berth is allotted, यानी कि कम से कम आपको एक लोअर बर्थ जरूरी है चाहिए तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन हाँ एक चीज ध्यान रहे, अगर लोअर बर्थ एक भी नहीं रहा तो आपका टिकट आपको नहीं मिलेगा, ये पैसा भी कट जाएगा और टिकट भी आपका नहीं होगा, और पैसा जो है ऑटोमेटिकली रिफंड आपके अकाउंट में दो या तीन दिन चार दिन में हो जाएगा। तो चलिए इन सब चीज़ों को छोड़ के यहाँ पे हम चलते हैं कैप्चा की तरफ। ये जो कैप्चा है आपको फिर से और कैप्चा मिल जाएगा जिसको आपको सही तरीके से टाइप करना है। कई बार आप ध्यान दीजिएगा कैप्चा जो है बहुत ही यूनिक रहता है, बहुत ही अलग रहता है, तो हो सकता है आप कैप्चा को पहचानने में आपसे गलती हो जाए। आ, कुछ रहता है, कुछ लोगो रहेगा जिस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा, कोई कंपनी का नाम रहेगा जिस पर आपको क्लिक करना पड़ता है। तो यहाँ पे सिंपल एक नंबर है तो मैं उस नंबर को यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। उसके बाद आपको करना है नेक्स्ट पर क्लिक। तो जैसे ही मैं नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ मेरे सामने मेरी जो आप देख सकते हैं ये एरर हो गया, यानी कि मैंने जो कैप्चा दिया था वो सही तरीके से टाइप नहीं हुआ था। तो इस तरह का पेज अगर आपके सामने आता है, इस तरह का रेड, जैसे कि आप देख सकते हो एरर मैसेज में आया please enter the text as shown in the captcha image, यानी कि सही तरीके से आपको टाइप करना है। तो फिर से मैं एक बार इस चीज को सही तरीके से देने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे अब मेरे पास आया एट के सिक्स थ्री नाइन, देने के बाद आपको करना है नेक्स्ट। अब आपके सामने कुछ इस तरह का एक विंडो आएगा जिसमें आपको आपके टिकट का फाइनल प्राइस जो है आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जिसमें आप देख सकते हो आपका टिकट का फेयर, सर्विस टैक्स वगैरह सारे चीज़ आपको इसके अंदर आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप फाइनल प्राइस आप देख सकते हो। देखने के बाद ही आप जाए यहाँ पे पेमेंट करने के लिए। अब आपके सामने कई सारे ऑप्शन है, डिपेंड करता है आप किस ऑप्शन से अपना किसको सिलेक्ट करके आप अपना पेमेंट करना चाहते हो। जैसे कि अगर आपके पास स्टेट बैंक का डेबिट कार्ड है और एटीएम का पिन से करना चाहते हो तो पिन से ही कर सकते हो बिना ओटीपी का। साथ में है यूपीआई से आप कर सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे मल्टीपल पेमेंट सर्विस आपको यहाँ के इसमें इसके अंदर मिल जाएगा, जिसमें credit, debit card, net banking सारी चीज आपको वॉलेट वगैरह सब कुछ आपको इसके अंदर मिल जाएगा। अगर आप इंटरनेट बैंकिंग का चूज करते हो तो भी आप हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना बैंक सिलेक्ट करना है, जैसे कि मैंने सिलेक्ट किया यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे एक ट्रांजैक्शन चार्ज है जो कि रुपीज टेन लिखा हुआ है, जो कि हर बैंक का अलग-अलग चार्ज है, ठीक है। तो आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है, करके उसके बाद मेक पेमेंट पे आपको जाना है। तो मैं यहाँ से यूनियन बैंक को सिलेक्ट करके मेक पेमेंट पे मैं क्लिक करता हूँ। आपको उस बैंक की वेबसाइट में ले जाएगी, इंटरनेट बैंक की बैंकिंग की वेबसाइट पे, जहाँ पे आपसे पूछा जाएगा आपका आईडी और पासवर्ड। तो ये कुछ इस तरह से यहाँ पे आपको लेकर आ जाएगी। अब यहाँ से हो सकता है हर बैंक का ये अलग-अलग तरह से आप, आपके सामने पेमेंट पेज जो ओपन हो, तो आपको अपने बैंक का आईडी और पासवर्ड देना है, साथ में ओटीपी देना है। उसके बाद आपका टिकट जो है हो जाएगा। हर बैंक का अलग-अलग होता है, कुछ आ, हो सकता है किसी बैंक में ओटीपी नहीं आए, क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में कुछ दिन पहले तक ओटीपी नहीं आता था। अभी ज़्यादा सिक्योर के लिए इस चीज़ को कर दिया गया है कि अब आ, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को भी ओटीपी यहाँ पे जरूरत पड़ता है। तो इसी तरह से आपको करना है अपना टिकट का बुकिंग। अगर इससे भी ज़्यादा जानकारी आपको चाहिए, फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आता है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब आपको देने के लिए जल्द से जल्द। सो गाइस, उम्मीद करता हूं आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, इस जानकारी को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को एक्टिवेट कीजिए, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आ जाएगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ नई वीडियो नई टेक के साथ में। तब तक के लिए take care and bye bye.